अगर आपको Idli, Dosa खाने का मन हो रहा है तो बिना सोचे इस नाश्ते की रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिए, जिसे हमने सिर्फ पाँच मिनट में बिना दही, बिना सोडा का झटपट बनाया है। प्रोटीन फाइबर से भरपूर एनर्जी भरा नाश्ता है, जिसे आप ब्रेकफास्ट में, बच्चों के टिफिन में या फिर डिनर में बना सकते हैं। परिवार के सभी सदस्य को बहुत भाएगा। चलिए शुरू करते हैं बनाना।
दोस्तों, आज की रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को लाइक, शेयर, कमेंट करना बिल्कुल ना भूलें। हेलो दोस्तों, मैं हूं श्यामली। चलिए वीडियो शुरू करते हैं।
तो एनर्जी से भरपूर झटपट इस टेस्टी नाश्ते को आज हम हरे मूंग की दाल यानी छिलके वाले दाल से बनाने वाले हैं। तो यहाँ पे मैंने लिया है आधा कप मूंग की दाल। चार से पाँच घंटे के लिए मूंग दाल को फुला लिया है और अपने साइज से दाल बड़े हो गए हैं, यानी कि आधा कप से एक कप हो चुके हैं। दो तीन बार पानी बदलते हुए धो लिया है। तो मिक्सी के जार में हम पानी निकालते हुए मूंग दाल को डाल देते हैं। तो अगर आप ब्रेकफास्ट में बनाना चाहते हैं तो रात में ही भिगोने के लिए रख दीजिएगा। और अब साथ में डाल दीजिए आधा Inch अदरक, एक हरी मिर्च, चार से पाँच करी पत्ता, बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है, और थोड़ा सा हरा धनिया, इससे टेस्ट और बढ़ जाएगा। करीब मान के चलिए दो चम्मच। और अब हम थोड़ा पानी डालते हुए पीस लेते हैं। तो देखिए बहुत ही आसानी से मूंग दाल का पेस्ट तैयार है और हमने थोड़ा करी पत्ता और धनिया पत्ता डाला है। तो देखिए कलर कितना शानदार आ गया है। तो बस हम एक बोल में निकाल लेते हैं। तो अभी Batter काफ़ी गाढ़ा है, इसलिए जार से हम पानी डालते हुए सारे पेस्ट को निकाल लेंगे। और अब अच्छे फ्लेवर के लिए डाल दीजिए एक चम्मच नारियल का पाउडर। तो दोस्तों मेरे पास ताज़े नारियल के टुकड़े नहीं थे, आपके पास हो तो एक छोटा टुकड़ा डाल सकते हैं। तो थोड़ा सा नारियल डालने से बहुत ही बढ़िया फ्लेवरफुल नाश्ता बनता है। अगर ना हो तो आप पूरी तरीके से स्किप कर सकते हैं। अभी तक हमने नमक नहीं डाला तो स्वाद अनुसार नमक डालें, नमक हल्का ही डालें। तो और कोई भी मसाले हम नहीं डालेंगे। आपके इच्छा हो तो लाल मिर्च पाउडर डाल सकते हैं, हल्दी पाउडर डाल सकते हैं, लेकिन एक बार इस तरीके से बनाए बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगा। तो बड़े वाले चम्मच से एक बार हम मिक्स को चला लेते हैं। बहुत ज़्यादा आपको ना पतला रखना है और ना ही आपको बहुत गाढ़ा रखना है। तो टोटल मैंने थ्री फोर्थ कप यानी कि टू हंड्रेड एम एल पानी का इस्तेमाल किया है। अब Batter को दो मिनट के लिए साइड में रखें और अब हम एक मिनट में चटपटा सा Stuffing बनाएंगे। तो यहाँ पे मैंने लिया है सौ ग्राम Paneer. तो हाफ लीटर दूध को घर में ही फाड़ के Paneer बना लिया है। तो हमें हाथों से इस तरीके से क्रम्बल कर लेना है, यानी कि मैश कर लेना है। Paneer को क्रम्बल करने के बाद दो चम्मच छोटे टुकड़ों में कटा हुआ टमाटर डाल दीजिए। टमाटर का बीज निकालते हुए डालें और अब एक छोटा प्याज बारीक काट के डाल दें। आप चाहे तो गाजर भी एक दो चम्मच डाल सकते हैं। और अब फ्लेवर के लिए एक छोटे चम्मच हम धनिया पत्ती डाल देते हैं। फोर टीस्पून लाल मिर्च पाउडर डाल रही हूँ। वन फोर टी काली मिर्च पाउडर और चटपटा स्वाद के लिए एक छोटी चम्मच चाट मसाला। Batter में भी हमने नमक डाला है, चाट मसाले में भी नमक होता है, इसलिए इस टाइम नमक आप बहुत ही हल्का डालें, वन फोर टी स्पून है ना, बहुत ही आसान। और अब हम सभी चीज़ों को मिला लेते हैं। तो लीची बिना मेहनत का बहुत ही टेस्टी हेल्दी हमारा Stuffing भी तैयार है। तो बस पाँच मिनट में हमारी सारी तैयारी हो चुकी है। तो दोस्तों जब आपको Stuffing बनाना हो तभी नमक चाट मसाला डालिएगा, वरना प्याज टमाटर से रस अलग होने लगेगा और मिक्स हमारा फिर गीला गीला हो जाएगा। तो चलिए बिना देर किए हम नाश्ता बनाना शुरू करते हैं। अगर आपको ऐसा लगे कि बहुत गाढ़ा मिक्स है तो एक दो चम्मच पानी और मिला सकते हैं। तो नाश्ते को बनाने के लिए यहाँ पे मैंने तवा चढ़ाया है। थोड़ा सा ऑयल या घी हम चारों तरफ लगा देते हैं। तवा गर्म हो चुका है और अब हम थोड़ा सा पानी का छिट्टा डाल के तवे को नॉर्मल करते हैं और किचन टॉवल या टिश्यू पेपर से पोंछ लेते हैं। फ्लेम को हम बिल्कुल कम कर देंगे और अब एक चम्मच हम मूंग दाल Batter लेते हैं। धीमी आंच पे सेंटर पे Batter को डालते हैं और डोसे की तरह गोल गोल फैलाएंगे। देखिए कितना गाढ़ा है। तो इस तरीके से हम हल्के हाथों से बड़े वाले चम्मच से गोल गोल धक्का देते हुए डोसे जैसा फैला लेते हैं। तो बहुत ज़्यादा पतला नहीं कीजिएगा, क्योंकि हम छिलके वाले मूंग दाल से इस नाश्ते को बना रहे हैं तो फाइबर से भरपूर है, तो फाइबर ज़्यादा रहने से थोड़ा मोटा ही बनेगा। बहुत ही अच्छे से फैल गया है और अब हम फ्लेम को थोड़ा बढ़ा देते हैं, यानी कि लो टू मीडियम कर देते हैं। तो एक मिनट में ही आप देखेंगे कि Batter सूखने लगा है। तो जब ऊपरी सतह आपको ड्राई दिखने लगे तब आप ऊपर से घी या ऑयल लगा सकते हैं। तो इस टाइम मैं घी का इस्तेमाल कर रही हूँ। तो घी से बनाइएगा तो स्वाद दुगना हो जाएगा। वैसे आप बटर ऑयल जो आपको पसंद वो लगाइए। तो लो टू मीडियम फ्लेम पे पकते हुए दो मिनट हो चुका है और आप देख सकते हैं लाइट गोल्डन कलर आने लगा है। तो बस बीच बीच में हम तवे को कुछ सेकंड के लिए रोटेट कर देंगे, यानी कि आगे पीछे कर लेंगे ताकि चारों तरफ से प्यारा सा कलर आए। तो पकते हुए करीब तीन मिनट हो चुका है। देखिए कितने अच्छे से पकने के बाद तवे को छोड़ दिया है। तो हम स्पैचुला से धीरे धीरे अलग कर लेते हैं और कुछ सेकंड के लिए उलट के भी सेक लेते हैं। तो आप देख सकते हैं कितनी अच्छे से सिकाया है और कलर बहुत ही बढ़िया आया है। तो दोस्तों आप चाहे ना तो मूंग दाल जब फूलने दे तो साथ में एक दो चम्मच चावल भी फूलने दे सकते हैं, ऐसे और भी क्रिस्पी बन के तैयार होगा। तो हमने कुछ सेकंड के लिए सेक लिया है, बहुत ही अच्छे से सेक के तैयार हो गए हैं। फ्लेम को हम बिल्कुल कम कर देंगे और अब हम अपना हेल्दी टेस्टी Stuffing डालते हैं, सेंटर पे रखते हैं।
तो इस तरीके से आप बच्चों को बना के दें, देखते ही खाने को दौड़ पड़ेंगे और बड़ों का तो फेवरेट नाश्ता है। तो टोटल मैंने करीब चार मिनट तक पकाया है और अब हम डोसे की तरह फोल्ड कर लेते हैं। तो देखिए बहुत ही करारा बना है। तो मैं आपको एक बार चारों तरफ से दिखा देती हूँ। देखिए, तो बस हम धीरे से प्लेट में निकाल लेते हैं और मैं आपको अभी दिखा देती हूँ, हमने न चावल का आटा डाला और ना ही सूजी डाला है, लेकिन देखिए आप कितने आसानी से बन गया। इसी तरीके से हम सेकंड बैच बना लेंगे। ना सोडा डाला है ना ही दही डाला है, लेकिन आप देखें छोटी-छोटी जाली बनना शुरू हो गई है। तो जितना मात्रा हमने लिया है उतने में आपके तीन से चार डोसे जैसे नाश्ते बनके तैयार हो जाएंगे। और अब हम फटाफट सर्व कर लेते हैं। और अब हम काट लेते हैं। तो इस तरीके से काट के ही सर्व करें। तो दूसरा भी हम काट लेते हैं, है ना, बहुत ही आसान। तो मैंने प्लेट में सर्व कर लिया है तीखी वाली हरी चटनी, अचार, दही के साथ एंजॉय करें। तो दोस्तों वीडियो देखते देखते आप यहाँ तक आ गए हैं तो वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिएगा। तो आप इस नाश्ते को मूंग दाल चीला बोल लीजिए या फिर डोसा बोल लीजिए, जो भी बोलिए, बनाना भी आसान है और खाने में लाजवाब है। फाइबर प्रोटीन से भरपूर है, इसलिए एक बार बनाना तो बनता है। जितना मात्रा हमने लिया है उतने में आपके तीन से चार चीले बन जाएंगे। तो आप इस तरीके से बना के बच्चों को टिफ़िन बॉक्स में दीजिए। फाइबर प्रोटीन से भरपूर एनर्जी भरा नाश्ता है, सभी को बहुत पसंद आएगा। तो ठंडे हो जाने के बाद बहुत ही सॉफ्ट हो जाएंगे। एक बार बनाना तो बनता है।
दोस्तों आप चाहें तो मुझे एफबी पे Shyamli kitchen, Instagram Shyamli kitchen पे फॉलो कर सकते हैं और फूड पिक भी शेयर कर सकते हैं। मैं फिर मिलूंगी ऐसे ही मज़ेदार आसान रेसिपी के साथ नेक्स्ट वीडियो में। मेरे साथ ज़रूर जुड़िएगा। तब तक अपना ख्याल रखिए। Bye and take care.